विनायक इसी काम के लिए अपने बेटे को 10 साल तक ट्रेनिंग देता है। फिर एक दिन बेटे को देवी के पेट में बिना आटे के ले जाता है, लेकिन लालची बेटा छुपाई हुई गुड़िया निकाल लेता है, जिसके बाद हस्तर हमला कर देता है। विनायक का बेटा हस्तर की पोटली से सोना निकाल लेता है। विनायक दोनों की जान बचाकर वहां से भागकर बेटे को पीटता है कि आज हम शाप का शिकार हो जाते। घर लौटने पर विनायक का लालची बेटा कहता है, हम एक साथ बहुत सारी आटे की गुड़िया लेके जाएंगे, जब तक हस्तर खाएगा उतने में हम बहुत सोना लूट लेंगे। जिसके बाद दोनों बहुत सारी आटे की गुड़िया लेकर देवी के पेट में जाते हैं, पर जैसे ही विनायक आटे की दो गुड़िया निकालता है वैसे ही हस्तर के दो रूप पैदा हो जाते हैं। बेटा भी सारी गुड़िया निकाल लेता तो 20 से 25 हस्तर पैदा हो जाते हैं। अब दोनों का जिंदा बचना मुश्किल था, पर विनायक बेटे को बचाने के लिए शरीर पर गुड़िया बांधकर बाहर निकलता है ताकि बेटे को भागने का मौका मिले। विनायक का बेटा बाहर निकल आया, पर विनायक का शरीर सड़ चुका है। बेटे को सोना देकर कहता है, लालची ये रख सोना। पर बेटा माफी मांगकर विनायक को जलाकर मुक्ति दे देता है।